नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल आप सभी लोगों का? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग सही होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम ssc gd constable का state wise final cut off का एनालिसिस करने वाले हैं। आज के इस एनालिसिस में हम ग्राउंड रीजन की अनरिजर्व कैटेगरी का एनालिसिस करेंगे। बाकी कैटेगरीज को आइडिया लग जाएगा, अगर अनरिजर्व की इतनी कट ऑफ जा रही है तो हमारी कट ऑफ कितनी जाएगी। साथ में जो भी बॉर्डर एरिया या नक्सल एरिया से हैं उनकी भी जो कट ऑफ बढ़ेगी वो ग्राउंड एरिया की जो आपकी कट ऑफ इंक्रीज होगी उसी के रेशियो में ही कहीं ना कहीं इंक्रीज होगी। सो उनको भी यहां पर आइडिया लग जाएगा अगर ग्राउंड रीजन कितनी जा रही है तो आपके कुछ पॉइंट्स में ऊपर या नीचे ही रहने वाली है, ठीक है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के एनालिसिस को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे महाराष्ट्र के बारे में, ठीक है। सो अगर मैं महाराष्ट्र के बारे में बात करें तो महाराष्ट्र में अनरिजर्व की वैकेंसी सभी फोर्सेज के अंदर है आपकी 1090, ठीक है। कैंडिडेट्स अवेलेबल कितने हुए थे डीएमई के लिए? 1635, ठीक है। अब 90% यहां पर प्रेजेंट थे, क्योंकि 100% तो कहीं भी प्रेजेंट नहीं है। सो अगर 90% यहां पर प्रेजेंट थे तो 1471 कैंडिडेट्स ऐसे थे जो यहां पर मेडिकल देने आए थे। अब उसमें से 85% भी अगर मेडिकल को कंप्लीटली पास करते हैं तो यहां पर 1250 कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जो मेडिकल को यहां पर पास कर लेंगे, ठीक है। अब अगर मैं डिफरेंस की बात करूं कि बच्चे कितने बाहर करने हैं तो यहां पर आपके 1250 में से 1090, ठीक है, 1090। सो अगर मैं मिनिमम की बात करूं तो 160 बच्चे बाहर होंगे और मैक्सिमम से मैक्सिमम बात करूं तो 230। अब मैक्सिमम क्या है, यहां पर 85% का रेशियो लिया है। बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर 86% पास हैं, सर 70% पास हैं, सर 90% पास हैं, तो यहां पर आप 90, 91 तक ले लेना, इतने ही बच्चे आपके बाहर होंगे, इससे ज्यादा मेडिकल को पास कर भी नहीं रहे हैं, ठीक है। चलिए, तो आपके मैक्सिमम और मिनिमम मतलब 160 से लेकर 230 के बीच में जो बच्चे हैं उनको क्या किया जाएगा, बाहर किया जाएगा, ठीक है। अब एक बार कट ऑफ के ऊपर नजर मारते हैं कि जब क्वालिफाई जो रिटर्न को करके फिजिकल के लिए कितनों का नाम आया था, 6540 बच्चों का आया था और जो कट ऑफ गई थी वो 46.13 गई थी। यहां पर अगर मैं बात करता हूं डीएमई के लिए कितनों का नाम आया तो 1635 का आया यहां पर और कट ऑफ गई थी 5091, ठीक है। सो यहां पर जो डिफरेंस आया वो आया उनचास सौ बच्चे यहां पर बाहर हो गए और कट ऑफ का डिफरेंस था 4.78, ठीक है। अब देखिए, अब आपकी जो कट ऑफ है, ठीक है, जो आपकी कट ऑफ है, जो कट ऑफ गई थी आपकी किसके लिए, मेडिकल के लिए, वो यहां पर 5 नंबर के अप्रोक्सीमेट बढ़ चुकी है, ठीक है ना। अब देखिए, आपके उनचास सौ प्लस बच्चों को बाहर किया गया 5 नंबर पे बढ़ाने पे। अब कितनों ने मेडिकल पास किया, कितनों ने फिजिकल पास किया, वो अलग बात है, लेकिन हम अगर लेकर चलते हैं तो एक नंबर पर यहां पर 1000 प्लस बच्चे जो हैं वो बाहर कर दिए गए, ठीक है। सो यहां पर आपकी जो कट ऑफ है वो पहले ही यहां पर बढ़ा दी गई है मार्जिन को बिल्कुल लो रखने के लिए। अब यहाँ पर तो आपके पास सिर्फ 230 मैक्सिमम या मिनिमम 160 ही बच्चे बाहर करने हैं, लेकिन इस जोन की जो कट ऑफ है वो ऑलरेडी हाई गई है। इसका मतलब क्या है कि number of marks, number of जो मार्क्स या नंबर हैं वो ऑलरेडी इस जोन के बच्चों के कहीं ना कहीं एक, अ, जो है वो कहीं ना कहीं ज्यादा है, ठीक है। सो इस वजह से यहाँ की जो कट ऑफ है वो कुछ पॉइंट्स ऊपर जाएगी। तो अगर मैं कुछ पॉइंट्स की बात करता हूं तो यहां पर जो आपकी फाइनल कट ऑफ है वो 2 से लेकर 2.5 नंबर तक आपकी ऊपर जा सकती है, ठीक है। सो जिसके भी नंबर 2 से या 2.5 तक ऊपर हैं वो अपना सिलेक्शन यहां पर मान सकता है, वो अपना सिलेक्शन यहां पर कंफर्म समझ सकता है, ठीक है भाई। सो जिसके भी नंबर इतने हैं आपके, ये किसके लिए था, अनरिजर्व कैटेगरी के अंदर था आपका, ठीक है। अब बाकी जो कैटेगरीज है ना भाई, वो इससे अपना कुछ कुछ आप अपने नंबर यहां पर क्या कर लो, कम कर लो यहां पर, ठीक है। अब कुछ नंबर का कम का मतलब ये नहीं है कि आप एक नंबर घटा के बैठ गए पॉइंट्स में, ठीक है। अब यहां पर 2.5 है, अगली ओबीसी आ रही है, ओबीसी 2.3 तक लेके चले जाओ, उसके बाद नेक्स्ट आ रही है, तो उसमें पॉइंट्स में ही आपके जो नंबर है वो यहां पर घटते हुए चलेंगे, ठीक है। अब अगर मैं सेकंड स्टेट की बात करें तो सेकंड में हम यहां पर बात करने वाले हैं बिहार की, ठीक है भाई। सेकंड में हम बात करेंगे बिहार की। बिहार के अंदर वैकेंसी है 641, ठीक है। 641 वैकेंसीज आपकी यहां पर है अनरिजर्व कैटेगरी की। कैंडिडेट्स अवेलेबल है 1581, वही 90% प्रेजेंट है 1422, पिचासी प्रतिशत लोगों ने पास किया होगा, मैक्सिमम तो 1208। डिफरेंस की बात करूं तो 1208 माइनस 641, मैक्सिमम और मिनिमम की बात करूं तो 567 और मैक्सिमम 638, ठीक है, 638 आपकी। सो यहां पर पाँच सौ सड़सठ से लेकर 638 कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनको क्या किया जाएगा, बाहर यहां पर आपको करना है। तो मार्जिन आप देख सकते हो कि 600 का डबल 1200, लगभग लगभग डबल ही यहां पर हो रहे हैं कि एक सीट पर दो बच्चों का कंपटीशन यहां पर है, ठीक है। चलिए एक बार अगर मैं फिजिकल की क्वालिफाई की बात करूं तो 6324 कैंडिडेट्स थे, कट ऑफ गई थी इकसठ पॉइंट चौवन। बात करें मेडिकल के लिए घटके रह गया पंद्रह सौ इक्यासी, कट ऑफ गई चौसठ पॉइंट तीस यहां पर। अगर डिफरेंस की बात करते हैं तो 4700 आपकी 43 और कट ऑफ गई 2.76 यहां पर, ठीक है, 2.76। अगर मैं एक नंबर पर यहां पर डिफरेंस की बात करूं तो यहां भी वही अप्रोक्सीमेट थाउजेंड प्लस कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो यहां पर क्या हो गए होंगे, बाहर हो गए होंगे। लेकिन अब आपको क्या कंपटीशन है, आपका यहां पर कंपटीशन है एक सीट पर दो बच्चों का, ठीक है, वन रेशियो टू का बन रहा है कि एक सीट है और दो बच्चे हैं। सो यहां पर अगर कट ऑफ की बात की जाए तो यहां पर अप्रोक्सीमेट 2 से लेकर 2.3 नंबर तक आपकी जो कट ऑफ है वो यहां पर ऊपर जाने वाली है, ठीक है। दो पॉइंट छिहत्तर गई थी लेकिन कंपटीशन अब भी यहां पर बरकरार है। सो यहां पर आपका जो कट ऑफ जाएगी वो अप्रोक्सीमेट 2 से लेकर 2.1, 2.2 तक तो आपकी जानी ही जानी है। इससे कम आप यहाँ पर उम्मीद मत करना कि आपकी जो कट ऑफ है वो यहाँ पर इससे कम जाएगी, ठीक है। बिहार के लिए मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है ना। सो यहां पर अगर आपके इस नंबर के रेंज में अगर आपके आते हैं तो आप अपने आप को जॉब की तैयारी कर लो, क्योंकि इसके बाद ज्वाइनिंग लेटर खुद अपने पैरों चल के आपके पास आने वाला है, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं राजस्थान। राजस्थान, ठीक है। अगर मैं वैकेंसी की बात करता हूं राजस्थान में तो अनरिजर्व की 606, ठीक है। अगर इसमें कैंडिडेट्स अवेलेबल की बात करता हूं तो 909 अवेलेबल थे। अगर 90 परसेंट की बात करते हैं तो 818, पिचासी प्रतिशत की बात करते हैं तो छः सौ पिचानवे ने मेडिकल पास किया होगा। अगर मैं यहाँ पर डिफरेंस की बात करता हूँ तो डिफरेंस मैं यहीं पर ले लेता हूँ आपका छः सौ पिचानवे माइनस छः सौ छः, ठीक है। अगर यहाँ पर डिफरेंस की हम बात करते हैं तो कम से कम आपके यहाँ पर 89 और ज़्यादा से ज़्यादा 130 कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनको बाहर यहाँ पर किया जाएगा। अब अगर बात करें क्वालिफाइड physical के लिए तो छत्तीस छत्तीस आपके यहाँ पर कैंडिडेट्स थे, ठीक है। 67.59 आपकी कट ऑफ गई, जिसमें से 909 ही बच्चे आपके मेडिकल के लिए छाटे गए और उसमें से 70.90 कैंडिडेट्स ऐसे थे, कट ऑफ आपकी यहाँ पर गई। सो अगर मैं यहाँ डिफरेंस की बात करूँ तो दो हज़ार सात सत्ताईस सत्ताईस और तीन पॉइंट इकतीस आपकी कट ऑफ बढ़ी, वही एक नंबर पर 700 प्लस बच्चे आपके यहाँ पर बाहर कर दिए गए, ठीक है। तो ये तो था आपका एक नंबर पे कितने बच्चे आपके बाहर हुए थे जब आपका physical हुआ था उसके बाद। अगर आप बात करते हैं यहाँ पर 89 से 130 ही बच्चे बाहर करने हैं, सो यहाँ पर अगर मैं कट ऑफ की आपकी बात करता हूं तो दो से ढाई नंबर आपकी, दो से ढाई नंबर आपकी कट ऑफ जो है वो ऊपर जाएगी। जिसके भी नंबर यहां पर दो से ढाई नंबर के बीच में भाई, जिसके भी नंबर यहां पर हैं वो बिल्कुल तैयारी कर लो। वर्दी जो है ना, वर्दी बिल्कुल आपके पास आने वाली है, खुद अपने पैरों से चल के कि आओ और मुझे पहनो, ठीक है। ऐसी बात होने वाली है आपके साथ। इसके बाद बात कर लेते हैं हरियाणा, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं हरियाणा, ठीक है, देशा में देश हरियाणा। चलो भाई बात करते हैं वैकेंसी 248, ठीक है। अगर कैंडिडेट्स की बात करता हूं तो तीन सौ बहत्तर, ठीक है। अगर यहां पर बात करें आगे तो 90 परसेंट तो 334 और पास किया होगा पिचासी परसेंट में 283। डिफरेंस की बात करूं तो 283 माइनस 248, तो यहां पर जो डिफरेंस आ रहे हैं मिनिमम से मिनिमम आपके बाहर किए जाएंगे यहां पर 35 और मैक्सिमम से मैक्सिमम किया जाएगा बावन, ठीक है। मिनिमम और मैक्सिमम की बात करें, अगर यहां पर बात करें तो 1788 कैंडिडेट्स अवेलेबल थे, तिरसठ पॉइंट पिचपन यहां पर उनकी कट ऑफ गई थी, बाद में बच गए तीन सौ बेहतर ही, ठीक है, 67.89 यहाँ पर गया। कैंडिडेट्स 1116 बाहर हुए 4.34 के ऊपर और एक नंबर बढ़ने पर 200 प्लस कैंडिडेट्स यहाँ पर बाहर हो गए थे, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर निकालने कितने आपको 35, ठीक है, और यहाँ पर कितने बावन मैक्सिमम से मैक्सिमम। लेकिन यहाँ पर जो कंपटीशन है वो जबरदस्त है इस जोन के अंदर। सो अगर कंपटीशन जबरदस्त है तो यहाँ की जो कट ऑफ है वो भी आपकी कितनी जाएगी, दो से ढाई नंबर ऊपर आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इससे ज्यादा आपकी नहीं बढ़ेगी, क्योंकि इससे ज्यादा अगर इन्होंने चार नंबर बढ़ा दी तो ये 35 और बावन के हिसाब पे जितने भी आप कर रहे हो ना, ये सारे ही इसमें और भी ज्यादा उड़ जाएंगे और जो वैकेंसी है वही आपकी यहाँ पर फ्री रह जाएंगे, ठीक है। सो इससे ज्यादा आपकी कट ऑफ हरियाणा में नहीं बढ़ेगी। सो अगर आप हरियाणा से बिलोंग करते हैं भाई, ठीक है, तो आप यहाँ पर आपके दो से ढाई नंबर ऊपर होने पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए बाकी सारी ठीक बातें ठीक हैं यार, बट भाई हमारे हरियाणा से पास इतने कम क्यों हुए हैं, ठीक है। अच्छा दूध दही तुम खाते हो, ठीक है, अच्छा घी तुम खाते हो, और पास तुम होके आए हो 300 प्लस ग्यारह सौ, कितने में से पास हुए तुम अप्रोक्सीमेट, और 1788 में से 300 फिजिकल पास करके आए हो। बड़ी शर्म की बात है, बड़ी नाइंसाफी है भाई ये वाली, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं जम्मू एंड कश्मीर की भाई। जम्मू एंड कश्मीर की बात कर लेते हैं। जम्मू एंड कश्मीर में 434 वैकेंसी अनरिजर्व के लिए, कैंडिडेट्स अवेलेबल थे छह सौ इक्यावन, नाइन्टी परसेंट का अगर मैं रेशियो लेकर चलता हूं तो five eight six, eighty five pass करते हैं तो 498, ठीक है। बात करते हैं डिफरेंस की, 498 माइनस 434, क्योंकि ये वैकेंसी है तो कितनी यहाँ पर मिनिमम मैक्सिमम बाहर करने पड़ेंगे आपके चौंसठ और मैक्सिमम से मैक्सिमम तिरानवे, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैक्सिमम आपके कितने होंगे तिरानवे और मिनिमम कितने हो जाएंगे चौंसठ यहाँ पर पार हो जाएंगे। बात करते हैं एक बार इसकी, 2604 कैंडिडेट्स थे, कट ऑफ गई थी पैंतीस पॉइंट चौवन, ठीक है, बाद में बच गए आपके छह सौ इक्यावन, ठीक है, और यहाँ पर जो कट ऑफ गई थी वो गई थी बयालीस पॉइंट सैंतीस सत्तावन, ठीक है। अब अगर बात करते हैं तो उन्नीस सौ तिरपन कैंडिडेट्स बाहर हुए और 7.03 यहां पर बढ़ी और एक नंबर पर 200 प्लस कैंडिडेट्स क्या हो गए बाहर यहां पर हो गए, ठीक है। अब यहां पर एक चीज आपको समझने की बहुत ज्यादा जरूरी है। देखिए जम्मू कश्मीर के अंदर 2604 कैंडिडेट्स थे, ठीक है, यहां से घटकर यहां पर आ गए छह सौ इक्यावन, ठीक है, मतलब कि बच्चे जो हैं वो यहां पर कम हो गए हैं, ठीक है। लेकिन छह सौ इक्यावन होने पे भी, ठीक है, कितना गुना मानता हूं, अगर मैं सात मानता हूं सात या इक्कीस, ठीक है, सात या इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, अगर छब्बीस सौ अट्ठाईस तो मैं साढ़े तीन गुना बच्चे, साढ़े तीन गुना बच्चे कम हो गए हैं किसके लिए, मेडिकल के लिए। लेकिन उसके बाद भी यहाँ की जो कट ऑफ है वो सात नंबर ऊपर गई है। तो यहाँ से आप क्या मान सकते हो कि आपकी जो कट ऑफ है वो साढ़े तीन गुना बच्चे कम होने पर भी इतनी ऊंची गई है। तो यहाँ पर आपके मार्क्स की आप मान सकते हो, यहाँ पर आप बच्चों की हार्ड वर्किंग मान सकते हो कि मतलब ये जोन सबसे अलग ही चमक रहा है भाई जम्मू कश्मीर का, ठीक है। सो अगर सारी चीजों की बात करें तो अब आपको बाहर कितने करने, चौसठ और तिरानवे, चौसठ तिरानवे बाहर होते हुए भी आपके जो कट ऑफ यहां पर जाएगी वो अप्रोक्सीमेट तीन नंबर से लेकर 3.5 नंबर तक यहां पर ऊपर जाएगी ही जाएगी, ठीक है, क्योंकि सात नंबर यहां बढ़ा दिया है, कम से कम इसकी आधी कट ऑफ जाएगी, तब जाके इतने बच्चे जो है वो बाहर हो पाएंगे, क्योंकि बच्चे यहां पर अच्छी टक्कर दे रहे हैं, अच्छी तरीके से यहां पर जो है इन्होंने अपने आप को रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। सो जिसके भी नंबर तीन से साढ़े तीन के पास है वो तो अपने आप को बिल्कुल सेफ समझे, जिसके थोड़े बहुत पॉइंट्स में कुछ कम है वो भी यहां पर अपनी, अपने आप को मानकर चले कि उसके भी चांसेस हैं। कैटेगरी वाइज यहां पर जो है आप ओबीसी में जाएंगे थोड़ी और कम हो जाएगी, एससी एसटी में जाएंगे और कम हो जाएगी, वो यहां पर अलग तरीके से रोल प्ले करेगी। बट जिसके भी नंबर तीन से साढ़े तीन के बीच में है भाई वो अपने आप को यहां पर सेफ समझे, क्योंकि जम्मू कश्मीर के मामले में थोड़ा सा मामला जो है, समीकरण जो है वो यहां पर ऊपर नीचे हो सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं हिमाचल के बारे में, ठीक है। एक कैंडिडेट कल कह रहे थे कि सर आप हिमाचल के बारे में नहीं बताते, मैंने कहा बिल्कुल बताएंगे आपको भाई हिमाचल प्रदेश के बारे में, ठीक है। चलिए हिमाचल प्रदेश के बारे में अगर मैं बताऊं तो वैकेंसी अनरिजर्व की है 64, ठीक है, चौंसठ वैकेंसी है, कैंडिडेट छियानवे है, तो गैप तो यहाँ पर वैसे भी बहुत कम है। चलिए फिर भी 90 परसेंट होए तो छियासी, पिचासी बात करते हैं तो तिहत्तर, डिफरेंस हो गया तिहत्तर और चौंसठ के अंदर, ठीक है। तिहत्तर और चौंसठ के अंदर का मैं अगर डिफरेंस आपको यहाँ पर बताता हूँ तो कितना हो गया भाई, नौ तेरह मैक्सिमम मिनिमम, ठीक है, नाइन और थर्टीन का यहाँ पर डिफरेंस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर इस वाले एनालिसिस को भी एक बार मैं आपको बता देता हूँ, तीन सौ चौरासी कैंडिडेट्स थे, बावन पॉइंट टू नाइन कट ऑफ गई थी, उसके बाद छियानवे कैंडिडेट रह गए, कट ऑफ चौवन पॉइंट पिचहत्तर यहाँ पर रही, ठीक है। उसके बाद अगर मैं डिफरेंस की यहाँ पर बात करता हूँ तो दो सौ अट्ठासी कैंडिडेट्स बाहर हो गए, कट ऑफ 2.46 यहाँ पर इंक्रीज हुई, तो मतलब एक नंबर के ऊपर 100 प्लस स्टूडेंट्स जो हैं वो यहाँ पर बाहर हो गए थे भाई, ठीक है। चलिए अब अगर आपको नौ और तेरह बच्चे बाहर करने हैं तो आपकी जो कट ऑफ यहाँ पर जाएगी वो भी आप देख लीजिए। आपकी कट ऑफ अगर यहाँ पर कितनी है, एक से 1.5 से के नंबर तक अगर आपकी कट ऑफ है, 1.5 से लेकर 1.7 तक, तो भाई आपका जो यहाँ पर है वो सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। डेढ़ नंबर तक आपकी कट ऑफ ऊपर यहाँ पर जाने की उम्मीद है। हो सकता है इससे एक आधा पॉइंट कम भी चली जाए, 1.4 चली जाए, 1.3 चली जाए, बट इतनी कट ऑफ तो आपकी यहाँ पर उम्मीद है कि इतनी कट ऑफ तो आपकी बढ़ेगी 1.5 नंबर तक, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं लास्ट हमारे पास उत्तर प्रदेश के बारे में, ठीक है। यूपी के बारे में एक बार और बात कर लेते हैं। लास्ट है कि यूपी ने क्या कुछ किया है, यूपी का भी एक बार हाल देख लेते हैं यहाँ पर। तो अगर मैं यूपी की बात करता हूँ, हमारी यूपी की, ठीक है, तो आपकी वैकेंसी थी 1802, कैंडिडेट अवेलेबल थे 2703, 90 परसेंट प्रेजेंट हो गए 2432, पास कर लिया पिचासी परसेंट दो हज़ार अड़सठ कैंडिडेट्स ने। डिफरेंस की बात करता हूं तो दो हज़ार अड़सठ माइनस अठारह सौ दो, अगर मैं मिनिमम और मैक्सिमम की बात करता हूं तो दो सौ छियासठ मैक्सिमम मिनिमम और मैक्सिमम 388 कैंडिडेट्स को बाहर यहाँ पर होना पड़ेगा। अगर मैं पिछले प्रीवियस की बात करता हूं तो 10,000 कैंडिडेट्स थे फिजिकल के लिए, जिसके अंदर से छियासठ पॉइंट ग्यारह कट ऑफ गई थी। उसके बाद सिर्फ घटकर यहाँ पर 2703 कैंडिडेट्स रह गए, 70.3 यहाँ पर आपकी कट ऑफ गई। डिफरेंस की बात करें तो 8109 बच्चों को बाहर करना पड़ा और तीन पॉइंट बानवे यहाँ पर कट ऑफ थी, वो यहाँ पर ऊपर गई थी, ठीक है। चलिए अब आपको बाहर करना है तो मतलब एक नंबर के ऊपर आपके 1500 प्लस बच्चे जो हैं वो यहाँ पर बाहर हो गए थे एज पर द एनालिसिस, ठीक है। अब अगर हम बात करते हैं कि आपको कितने बच्चे बाहर करने हैं, यहाँ पर मिनिमम दो सौ छियासठ, मैक्सिमम तीन सौ अठासी, यहाँ पर कट ऑफ बढ़ी हुई है तीन पॉइंट बानवे, एक्सपर्ट मतलब चार, मतलब कि यहाँ का जो लेवल है वो आपका मॉडरेट लेवल के अंदर आता है, और मॉडरेट लेवल के अंदर जहाँ भी आपका आता है तो मतलब अब की बार जो आपको कंपटीशन मिलेगा वो भी आपको मॉडरेट लेवल का ही मिलेगा। सो अप्रोक्सीमेट अगर आपकी कट ऑफ यहाँ पर किसी भी बच्चे की कट ऑफ दो नंबर से लेकर 2.5 नंबर तक ज़्यादा है, सो उसका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो यूपी से दो से ढाई नंबर जिसके भी ऊपर है कंफर्म मान के चले मेडिकल की लिस्ट में उसका नाम आ जाएगा, ठीक है भाई। तो यहाँ पर हमने सात स्टेट्स का कौन कौन से थे, महाराष्ट्र, बिहार, राजस्थान, हरियाणा, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल और उत्तर प्रदेश, इनका हमने एनालिसिस कर दिया है। बाकी जो स्टेट बच गए उनका आपको अभी बचा है आपके 11 बजे है, ठीक है। मैं वीडियो जिस समय एंड कर रहा हूँ और एक बजे आपको मिल जाएगी आपको बाकी स्टेट्स की, और शाम को छः बजे मिल जाएगी बाकी जो स्टेट्स मिल बच गए उनकी, ठीक है। सो स्टे ट्यून्ड, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। मिलते हैं आपसे दो और वीडियोज के साथ, वो भी एनालिसिस बचे हुए स्टेट्स का। तब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्कार।